आज बीजेपी का स्थाप्रा दिवस मुनाया गया इस मौक्य पर लखनों के सरोरी नगव विधान सवाच्छेत्र में विधायक डॉक्टर राजेश्वर सिंग ने जंडा बीजेपी का जंडा कमल को फैरा कर इसकी स्थाप्रा दिवस की शुरूबात की यतना यह नहीं आज क कि दिन शावर्पिषाद मुखर जी को भी याद किया गया आप देख सकते हैं इस वक्त डॉक्त डॉक्त डॉक्टर विधायक डॉक्त राजेश्वर सिंग यहां पर पहुंचकर अपने लोगों से यहां मुलाकाट कर रहे हैं उनकी समस्याओं कर रहे हैं इसके साथ ही वह जल सभाव में यहां पर पहुंचकर सबसे बड़ी इंपोर्टेंट की बीजेपी की कारेशली बीजेपी योजनाओं को यहां पर एक दूसरे को बताने की पूरी को कोर्शिश किया है और साथ ही चुनाओ के अगर बात करें तो विधायक डॉक्त राजेश्वर सिंग ने इ हिंदुस्तान को नई उचाईयों पे पहुचा आया है हम लोग सारे अपने वरिश नेताओं का अभार्वेक करते हैं और भारती जनता पार्टी के संस्थापक आदर्णी पंडित दीन दिया लुपाधिया जी शाम अपसाद मुकर जी ती आदर्णी अटल विहारी बाचप किया है भारती जनता पार्टी के उपर अपार विश्वास है भारती जनता पार्टी के नित्रित पे भारती जनता पार्टी की नीतियों पे और भारती जनता पार्टी की निष्ठा पे जनता को अपार विश्वास है भारती जनता पार्टी अकेली ऐसी पार्टी है जो कहती है वो करती है कहा धारा 370 हटाएंगे 370 हटा दिया कहा ट्रिपल तलाग खतम करेंगे ट्रिपल तलाग खतम कर दिया कहा C.A. कानून हम लाएंगे हमारे जो प्रताडित हुए जो पाकिस्तान बंगलादेश अफगानिस्तान से हिंदूओं के साथ बौधियों के साथ सिखों के साथ जैनियों के साथ जो अत्याचार हुए जिनको कोई नागरिकता नहीं दे उनको नागरिकता देने के लिए हमने कानून बनाया और बनाया और मजबूत कानून बनाया तो भारती जंता पार्टी जो कहत अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके